Mountain with 60 to 90 percent gold soil discovered in Congo. Villagers यहाँ पे भाग भाग के कुछ उनको छोटा सा टुकड़ा अगर मिल जाए गोल्ड का, ये कलेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। इसकी कई videos हैं ऑनलाइन, लोग उसको शेयर कर रहे हैं। और यहाँ पे आप देख पाओगे बीबीसी का भी आर्टिकल है, कॉन्गो गोल्ड माउंटेन। Now अब क्वेश्चन यहाँ पर ये आता है कि यहाँ पर क्या जेन्युइनली एक सोने का पहाड़ मिला है? क्या इसका मतलब ये है कि डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो, जो दुनिया में perhaps one of the poorest countries में से एक है, बहुत गरीबी है यहाँ पर, क्या इस कंट्री के लिए सब कुछ बदल जाएगा? डिस्कस करेंगे, बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा। A lot to know, a lot to discuss as always. But before we begin, एक प्रश्न यहाँ पे मैं आपसे पूछूंगा, एग्जाम पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपको यहाँ पर सिंपली ये बताना है कि इनमें से कौन सी इमेजिनरी लाइन अफ्रीका से नहीं गुजरती, does not pass through the continent of Africa. Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn, international date line या फिर इक्वेटर। कमेंट सेक्शन में करो आंसर, सही आंसर मैं आपको दूंगा विद प्रॉपर एक्सप्लेनेशन वीडियो के एंड में। और आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, चाहे SSC, UPSC, bank, any examination, simply Unacademy dot com पे जाओ या फिर Unacademy की वेबसाइट पर क्लिक करो यहाँ पर एग्जाम पे, for example SSC, get subscription, और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं कोर्स, दो साल का, एक साल का course, whichever tenure you like. मगर जो प्राइस यहाँ पे लिखा है ये पे मत कर देना, यूज़ करो यहाँ पर कोड PD10 और आपको मिलेगा सीधा ten percent discount. So use the code P D ten and save money. Now first of all मैं आप सब लोगों के लिए क्रिस्टल क्लियर कर देता हूं कि बेसिकली गोल्ड मिला कहाँ पे है, कौन सा देश यहाँ पे इन्वॉल्व है। यहाँ पे आप देख पाओगे यह एशिया का मैप और ये है हमारा प्यारा भारत। और यहाँ पे आप देखेंगे मैं जूम इन कर रहा हूँ टू लुहीही। लुहीही एक जगह है in Democratic Republic of Congo. देखो अफ्रीका में भी दो कॉन्गो हैं, एक तो सिंपली रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो, दूसरा है डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो। और यहाँ पे आप देखोगे आपको दिखेगी लेक कीवू। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम पर्सपेक्टिव से। अब तो आपसे पूछ भी सकते हैं, सेंसिया न्यूज़ में आ चुका है कि लेक कीवू आपको किस देश के पास मिलेगी, तो it is near Democratic Republic of Congo. और यहाँ पे जो रीजन है लुहीही, यहाँ पर देखो हिस्टोरिकली हमेशा गोल्ड के ट्रेसेस मिलते आए हैं, मगर अब क्या है कि यहाँ पर एक पहाड़, अगेन जब हम कहते हैं पहाड़ तो माउंट एवरेस्ट की बात नहीं कर रहे, इनके पहाड़ यूजुअली काफ़ी छोटे होते हैं, they are quite small. वहाँ पर बहुत सारी गोल्ड सॉइल मिली है। ना क्या पूरा पहाड़ी गोल्ड का है, पूरा चट्टान सोने की बनी हुई है? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। सॉइल की फॉर्म में गोल्ड यहाँ पे अवेलेबल है, उसको एक्सट्रैक्ट करने में भी काफ़ी टाइम लगता है, काफ़ी मेहनत लगती है। तो ऐसा नहीं है कि यहाँ पर you know thousands of tons gold मिल चुका है और uh, ये आज के समय सेंटर बन चुका है गोल्ड का इन दी एंटायर वर्ल्ड। हाँ, इस रीजन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो आसपास के गाँव हैं, हो सकता है कि वहाँ पे कुछ खुशहाली आए, मगर ओवरऑल इस डिस्कवरी के बाद भी डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो एक डेवलप्ड कंट्री बन जाए या फिर इवन मैं कहूँगा एक मिडिल इनकम कंट्री बन जाए, इसके चांसेस बहुत ज़्यादा कम हैं। और एक और पॉइंट यहाँ पे मैं ये भी ऐड कर दूं कि डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो का एक टाइम पे नाम था जायर और 1997 में इसका नाम चेंज हो गया to Democratic Republic of Congo. Now आबादी क्या है यहाँ पर? आबादी है आठ करोड़ सत्तर लाख के आसपास और ज़्यादातर जो ये कंट्री है ये फॉलो करता है क्रिश्चियन फेथ को। मगर हम बात करें तरक्की की, प्रॉस्पेरिटी की, तो ये दुनिया में one of the most poorest countries में से एक आता है। जो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है उसमें आप अगर देखो तो डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो की रैंक बहुत ख़राब है, इसकी रैंक है 175। इंडिया की इसके कंपैरिजन में रैंक है 131 और पाकिस्तान की रैंक है 154। तो आप इमेजिन कर सकते हैं कि यहाँ पर जो करोड़ों की आबादी है इसमें से एक बहुत ही बड़ा चंक एक्सट्रीम पावर्टी में रहता है। कई बार लोग यहाँ पे भूख से ही मर जाते हैं। और अगर हम बात करें दुनिया के सबसे गरीब कंट्रीज़ की तो उस लिस्ट में हमेशा आपको इस कंट्री का मेंशन तो मिलेगा ही मिलेगा। अब यहाँ पे आप पूछ सकते हैं सबका रीज़न क्या है। देखो, ये सबका एक बहुत ही बड़ा रीज़न है हाई लेवल ऑफ करप्शन। कोई सिस्टम प्रॉपरली काम करता नहीं है। अगर हम करप्शन परसेप्शन इंडेक्स को देखें तो जहां पर इंडिया की रैंक है 86, 86 रैंक के साथ भी आपको पता है कि इंडिया में हालत अभी भी काफ़ी ख़राब है करप्शन को लेकर। वेरास आप अगर देखो डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो को तो यहाँ पर रैंक है 170। अब नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर यह आएगा कि चलो ठीक है, गरीब देश है, करप्ट है, मगर अब तो यहाँ पे गोल्ड मिल गया, गोल्ड के रिजर्व मिल गए, तो अब तो हो सकता है कि यहाँ पर लोगों का जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है ये इंप्रूव हो। देखो, गोल्ड के रिजर्व यहाँ पर हैं, ये कई सालों से लोगों को पता है। गोल्ड के रिजर्व आपको इवन कॉन्गो में और डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो और सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक, यहाँ पे आपको काफ़ी गोल्ड के रिजर्व मिलेंगे। प्रॉब्लम ये है कि इस गोल्ड का फ़ायदा यहाँ की आम जनता को कभी भी नहीं होता। आपको जान के यहाँ पे हैरानी होगी कि इस देश में करीब 100 के आसपास ग्रुप हैं जो बिल्कुल सरकार के दायरे के बाहर काम करते हैं। उनकी खुद की मलेशिया है, मतलब खुद की आप कह सकते हैं छोटी सी उनकी आर्मी है, खुद के उनके रूल्स हैं। और कई इलाके हैं इस देश में जहाँ पे आप अगर चले जाओ तो डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो की सरकार वहाँ पे जिम्मेदारी नहीं ले पाएगी कि आपके साथ क्या होता है। वहाँ पे वो जो ग्रुप है कंप्लीटली उनके लॉज काम करेंगे। इन ग्रुप्स का मेन काम ये है कि जहाँ भी पता लग गया कि सोने के रिजर्व हैं तो जो आसपास के फार्मर्स हैं उनको ज़बरदस्ती फोर्स लेबर के ज़रिए उनसे माइनिंग करवाएंगे और वहाँ पे जो भी सोना आएगा उसको इलीगल तरीके से, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये कोस्टल एरिया है, यहाँ से इसको एक्सपोर्ट करवा देंगे टू यूएई या फिर सऊदी अरेबिया। बहुत सारा गोल्ड इलीगल तरीके से हर साल एक्सपोर्ट होता है डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो के बाहर। ना यहाँ पे आप पूछ सकते हैं मगर ऐसा क्यों होगा, इनकी सरकार के पास खुद की कुछ आर्मी तो होगी, कुछ पुलिस तो होगी, ये लोग जाके इन ग्रुप से लड़ते क्यों नहीं है और जहाँ पे गोल्ड है एटलीस्ट वो एरिया तो कब्जा लो। तो यहाँ पे आपको जान के हैरानी होगी कि इनकी गवर्नमेंट के अंदर ही इतना करप्शन है कि कई बार क्या होता है कि गवर्नमेंट ऑफिशियल्स को ये बात पता है, मान लो फॉर एग्जाम्पल ये लुही एरिया है, यहाँ पे पता लग गया कि गोल्ड यहाँ पे अवेलेबल है। अब क्या होगा कि यहाँ पे जो मिनिस्टर्स हैं और जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं उनको ये पता है कि अगर इस एरिया को गवर्नमेंट ने टेक ओवर कर लिया तो यहाँ पर जो सोना मिला है जहाँ पे वो जाएगा, आ, कितना टैक्स उस पर लगाया जाएगा सोने पर, इस सब इश्यूज को लेकर गवर्नमेंट अकाउंटेबल हो जाएगी, गवर्नमेंट की हो जाएगी जवाबदेही। और लोग फिर पूछेंगे कि यहाँ पर जो सोना मिला था ये कहाँ गया, इसका क्या हुआ। तो जो गवर्नमेंट है यहाँ पे खुद काफ़ी बार आंखें बंद कर देती है और कोई यहाँ पर इलीगल ग्रुप आके एरिया कब्जा लेता है।
इलीगल तरीके से माइनिंग करता है, कुछ जो शेयर है यहाँ पे जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं, मिनिस्टर्स हैं, इनको मिल जाता है और फिर इलीगल तरीके से ये सोना बाहर जाता है डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो के। तो इसमें हुआ क्या, जिन लोगों ने यहाँ पर सोने की माइनिंग करी उन लोगों ने तो यहाँ पर किया स्लेव लेबर, बहुत कम उनको पैसा मिला, टैक्स के नाम पे सरकार को कुछ मिला नहीं, सरकार के पास टैक्स नहीं होगा तो कल को यहाँ पर सड़कें, स्कूल्स, कॉलेजेस ये सब बनेंगे नहीं। तो एक बहुत ही विशस सर्कल है कॉन्गो में और ये लोग इस सर्कल से बाहर निकल नहीं पाते। और ये सारी बातें जो मैंने आपको यहाँ पे बताई है, ऐसा नहीं है कि मेरी खुद की कोई रिसर्च है, मैं कॉन्गो गया था वहाँ पे, अभी तक तो नहीं गया, मगर ये सब मैंने एक्चुअली पढ़ा है यूएन की रिपोर्ट में। 2020 में यूएन की रिपोर्ट सामने आई जहाँ पर इन्होंने ये बताया है कि कॉन्गो का बहुत सारा सोना स्मगल किया जा रहा है इस देश के बाहर और इनके लोगों को इसका बिल्कुल भी फायदा नहीं हो रहा। यहाँ पे आप देखोगे gold production in Democratic Republic of Congo continues to be systematically under reported. देखो कई जगह है सरकार की ऑफिशियल माइनिंग होती है वहाँ पर, मगर मास अंडर रिपोर्टिंग होती है। कुछ लोग ये भी कहते हैं यहाँ पे कि हो सकता है कि 60 टू 70% जो गोल्ड की माइनिंग यहाँ पर है ये इलीगल तरीके से हो रही है। वो सोना कहाँ पर गया, किस कंट्री को एक्सपोर्ट किया गया पता नहीं। हाँ, एक बार एक कंट्री में वो सोना पहुँच गया तो वहाँ पे वो कंट्री कहती है कि ठीक है हम इस पर टैक्स लगाएंगे, इंपोर्ट टैक्स, और हम इसको प्रॉपर तरीके से मार्केट का पार्ट बना देंगे। तो ये एक मेजर इशू है कॉन्गो का और होपफुली मैं यही कहूँगा कि किसी दिन यहाँ पे कोई ईमानदार लीडर आए, ये सिस्टम को ब्रेक करे, मगर आसान होगा नहीं क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे ग्रुप्स हैं, बहुत सारे मलेशिया हैं, वो अपनी पावर आराम से छोड़ेंगे नहीं। और पॉसिबिलिटी तो अब ये है, देखो जो बहुत सारे जो ये ग्रुप्स हैं कॉन्गो के अंदर, इनके बीच में भी लड़ाइयाँ स्टार्ट हो रही है और पॉसिबिलिटी ये है कि इन द फ्यूचर एक गोल्ड कॉन्फ्लिक्ट हो जाए within the country of Congo. उम्मीद करता हूँ ऐसा ना ही हो और इवेंचुअली ये कंट्री भी एक दिन प्रॉस्पेरिटी के दिन देखे, क्योंकि अभी के लिए आप अगर देखो तो ऑलमोस्ट हर छः सात महीने में बहुत ही खराब न्यूज़ आती है इस देश से। जो इनके गैंग्स हैं, जो इनके मलेशियाज हैं, ये ज़बरदस्ती फार्मर से माइनिंग करवाते हैं, इनको प्रॉपर कोई इक्विपमेंट देते नहीं है, सेफ्टी इक्विपमेंट या फिर जो इनकी सेफ्टी है उसकी कोई परवाह करता भी नहीं है। और इसलिए देखा गया है कि हाल ही में 2020 में 50 माइनर्स कॉन्गो में मारे गए because of gold mine collapse. तो इससे आप समझ गए होंगे कि ठीक है यहाँ पे गोल्ड मिला भी है, मगर फिर भी कॉन्गो को एक प्रॉस्परस कंट्री बनने में हो सकता है कि अभी काफ़ी दशक और लगे। ना वापस आते हैं अपने क्वेश्चन पे। यहाँ पे मैंने आपसे पूछा था कि इनमें से कौन सी इमेजिनरी लाइन ये अफ्रीकन कॉन्टिनेंट से नहीं गुजरती। ये थी यहाँ पे आपकी ऑप्शंस और सही उत्तर यहाँ पे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn और इक्वेटर, ये तीनों जो इमेजिनरी लाइंस हैं ये गुजरती हैं from the continent of Africa, मगर इंटरनेशनल डेट लाइन नहीं गुजरती फ्रॉम अफ्रीका। यहाँ पे आप अगर देखोगे ये अफ्रीकन कॉन्टिनेंट है, ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर की लाइन, ये इक्वेटर हो गया और ये यहाँ पे है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न। और जो इंटरनेशनल डेट लाइन है ये यहाँ पे आपको मिलेगी अफ्रीकन कॉन्टिनेंट से कई हज़ारों किलोमीटर दूर। तो ये है अंत इस वीडियो का। Thanks for listening and as always God bless you all.